अस्सलाम वालेकुम and welcome to chemistry ask, जहां आप कोई भी सवाल पूछ सकते हैं, हम आपको उसका वीडियो सोल्यूशन देंगे। आप अपने सवाल हमें WhatsApp, Facebook और इंस्टा के ज़रिए भेज सकते हैं। इनकी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। तो चलें आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Alkaline battery, पहली बात कि हम इसे alkaline battery कहते क्यों हैं, क्योंकि इसमें हमारा जो इलेक्ट्रोलाइट यूज़ होता है वो alkaline इन नेचर होता है, मतलब बेसिक होता है। ज़्यादातर हम KOH या NaOH use कर रहे होते हैं। Alkaline battery is discovered by Carl Gassner in 1880। It is also non rechargeable battery. इस battery को हम रिचार्ज नहीं करते। अगर आप किसी तरीके से इसे चार्ज करने की कोशिश करेंगे तो वहीं सेल जो होगा वो फट जाएगा, अंदर से पाउडर जो होगा वो बाहर निकलने लग जाएगा। It is also called dry cell because its electrolyte is paste, not a solution. इससे पहले जो हमने batteries पढ़ी हैं उनमें इलेक्ट्रोलाइट सोल्यूशन होता था, जैसे thirty percent H O S O four हो गया या एच सी एल हो गया या वाटर हो गया, इस तरह की चीज़ें। इस वजह से हम इसे drycell कहते हैं क्योंकि यहाँ हम सोल्यूशन की जगह पेस्ट इस्तेमाल करते हैं। अगर हम इसकी एप्लीकेशंस की बात करें कि ये battery कहाँ कहाँ यूज़ होती है तो बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं। सबसे पहले हम घर से शुरू करते हैं। घर का टीवी का रिमोट, इसके अंदर जो हम सेल डालते हैं वो यही alkaline battery होती है। इसके अलावा घड़ी के अंदर जो सेल डलते हैं वो भी यही battery होती है। इसके अलावा कैमरास के अंदर जो बड़े सेल डलते हैं वो भी यही होती है। माउस के अंदर सेल डलते हैं और भी काफ़ी सारी एप्लीकेशंस हैं जिनमें हम इन्हें इस्तेमाल करते हैं। अभी हम इसके अपरेटस को समझ लेते हैं कि alkaline battery के अंदर कौन कौन से कंपोनेंट इस्तेमाल होते हैं और उनका रोल क्या है। इस battery की जो पहली लेयर होती है वो स्टील सा एक कंटेनर होता है, स्टील की एक शीट होती है जो इस battery को कवर किए होती है और ये उसको प्रोटेक्ट करती है। सेकंड नंबर पे हम एनोड को देख लेते हैं। Anode is a zinc which is porous, और यहाँ पे हमने Zinc इसलिए पोरस लिया हुआ है क्योंकि ये सरफेस एरिया को इंक्रीज करता है, जिसकी वजह से सेल ज़्यादा इफेक्टिव होता है। cathode Manganese Dioxide है जो कि पाउडर फॉर्म के अंदर है और पाउडर फॉर्म भी सरफेस एरिया को इंक्रीज करती है। उसके बाद है Current Pick up. अगर आप alkaline battery को तोड़ो तो आपको मिडल में एक रॉड मिलेगा। इस रॉड का मकसद इलेक्ट्रॉन को पिकअप करना होता है, क्योंकि यहाँ पे एनोड जो होगा वो अपने इलेक्ट्रॉन लूज करेगा और इन इलेक्ट्रॉन को बाहर ले जाने के लिए करंट कैरियर की ज़रूरत पड़ती है। Current Pick up एनोड से इलेक्ट्रॉन लेकर बाहर वायर की तरफ लेके आता है। जब ये वायर किसी सोर्स के साथ कनेक्ट होती है, वो बल्ब हो सकता है, वो रिमोट हो सकता है, वो कैमरा हो सकता है, वो कुछ भी हो सकता है। उसके बाद है Separator. Separator मैग्नीशियम डाइऑक्साइड और Zinc के पेस्ट में मौजूद आयंस को अलग अलग रखता है ताकि ये आयंस आपस में जुड़े ना, जिससे शॉर्ट सर्किट हो सकता है। उसके बाद नेगेटिव और Positive Terminals हैं जहां से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे और वापस इस सेल के अंदर आएंगे। लास्ट में प्रेशर एक्सपेंशन सील है। जब अंदर रिएक्शंस हो रहे होते हैं तो प्रेशर जनरेट होता है। इस चीज़ को कंपनसेट करने के लिए प्रेशर एक्सपेंशन सील का इस्तेमाल किया जाता है। ये रिलैक्स भी होती है और कंट्रैक्ट भी होती है ताकि अंदर होने वाले रिएक्शन सेल के अपरेटस को अफेक्ट ना करें।
अब हम इसके प्रोसेस को देख लेते हैं कि अंदर कौन से ऐसे रिएक्शंस हो रहे होते हैं जिनसे हमें करंट जनरेट होकर मिलता है। इस battery में zinc as anode act करेगा और Zinc के साथ KOH Pottasium hydroxide भी मौजूद है जो यहाँ पे एज अ इलेक्ट्रोलाइट एक्ट करेगा। Electrolyte Pottasium hydroxide है, हाइड्रोक्साइड आयंस के साथ Zinc रिएक्ट करेगा और कन्वर्ट हो जाएगा Zinc Oxide और वाटर के अंदर, और यहाँ से ये दो इलेक्ट्रॉन रिलीज करेगा। ये दो इलेक्ट्रॉन ट्रैवल करेंगे Current Pick up के थ्रू वायर के अंदर। इस रिएक्शन की वजह से वायर के अंदर करंट फ्लो करेगा। इस करंट को हम किसी भी पर्पज़ के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे बल्ब, वॉचेस या रिमोट एटसेट्रा। इस रिएक्शन का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल आएगा 1.29 वोल्ट। इसी तरह हम रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यू को भी देखेंगे। इन दो वैल्यूज़ को सम करेंगे और सम करके जो रिजल्ट आएगा वही हमारे इस सेल का voltage होगा। अभी हम कैथोड पे होने वाले रिएक्शन को देख लेते हैं। जो इलेक्ट्रॉन लॉस हुए थे इनको सेल रिसीव करेगा Positive टर्मिनल के थ्रू और ये दो इलेक्ट्रॉन Manganese Dioxide के साथ रिएक्ट कर जाएंगे। इस रिएक्शन में वाटर की भी इन्वॉल्वमेंट होगी। Manganese Dioxide कन्वर्ट हो जाएगा डाई मैंगनीज ट्राइऑक्साइड के अंदर और साथ हाइड्रोक्सिल आयन जनरेट होंगे। इस रिएक्शन का रिडक्शन पोटेंशियल आएगा 0.16 वोल्ट। अभी हम इसका ओवरऑल रिएक्शन लिख लेते हैं। ओवरऑल रिएक्शन लिखने के लिए आपको दोनों इक्वेशन को सम करना पड़ता है। आप डिटेल में समझना चाहते हैं कि किस तरह हम इक्वेशंस को सम करते हैं और किस तरह चीज़ें कट जाती हैं, तो इसके लिए आप मेरी एक वीडियो देख सकते हैं जिसमें मैंने ये चीज़ डिटेल में समझाई हुई है, balance equation by ion electron method. तो अभी हम दोबारा ओवरऑल रिएक्शन पे आ जाते हैं। पहले हम Zinc को देख लेते हैं। Zinc के साथ दो हाइड्रोक्सिल के आयन हैं और कैथोड वाली इक्वेशन में हाइड्रोक्सिल के आयन राइट साइड पे हैं, तो ये हाइड्रोक्सिल आयन्स कट जाएंगे। उसके बाद एनोड की राइट हाफ इक्वेशन को देखते हैं तो यहाँ पे वाटर और इलेक्ट्रॉन्स हैं, और अगर हम कैथोड इक्वेशन की लेफ्ट साइड को देखते हैं तो यहाँ भी वाटर और इलेक्ट्रॉन मौजूद हैं, इसका मतलब ये दोनों भी कट जाएंगे। उसके बाद हम पूरी इक्वेशन को एज it is सम करके लिख देंगे। सबसे पहले Zinc, फिर Manganese Dioxide, ये कन्वर्ट हो जाएगा Zinc Oxide और डाई मैंगनीज ट्राइऑक्साइड के अंदर। जब हम इन दोनों इक्वेशन का पोटेंशियल कैलकुलेट करेंगे हमारे पास आएगा 1.45 वोल्ट। इसका मतलब इस सेल का पोटेंशियल 1.45 वोल्ट है। ये सेल हमें इतना करंट जनरेट करके दे सकता है, इससे ज़्यादा करंट जनरेट करके नहीं दे सकता। लेकिन अगर आपको इससे ज़्यादा करंट भी जनरेट करना है और सेल भी यही यूज़ करना है तो आप इन सेल्स की पैरेलल सीरीज़ बना सकते हैं। जब सेल आपस में कनेक्टेड होंगे तो ये ज़्यादा voltage आपको बना के देंगे। ये थी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको alkaline battery का इंट्रोडक्शन दिया, इसके यूजेस बताए, फिर इसके ऑपरेटर्स को समझाया, फिर इसके प्रोसेस को समझाया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें Whatsapp, Facebook या इंस्टा पे भेज सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।